Hi, this is SEBI registered investment advisor, professional trader, trainer, investor Bhuushan Godbole आप सबका स्वागत करता हूं। शेयर मार्केट में वी शेप रिकवरी आई, प्राइस फिर से बढ़ गई है। ये प्राइस के आंकड़े देख के Investor खुश हो सकते हैं, कॉमन Investor खुश हो सकता है, लेकिन इस प्राइस के पीछे जो अर्निंग चलता है उसको ट्रैक करना बहुत जरूरी होता है। अब इसको अगर जानना चाहते हो तो आज के एपिसोड को ध्यान से देखना। Father of value investing sir Benjamin Graham कहते हैं, in a short run stock market is a voting machine, but in the long run stock market is a weighing machine. मतलब जो शॉर्ट टर्म में शेयर मार्केट में हलचल होती है वो सेंटिमेंट्स के कारण हो सकती है, लेकिन लंबे समय में कंपनी के फंडामेंटल्स को कंपनी के शेयर की प्राइस ट्रैक करती है। जैसे इसके पहले वीडियो में मैंने बताया है, यहाँ पे शेयर मार्केट में जो शेयर्स होते हैं ये ताश के पत्ते नहीं होते। पीटर लिंच कहते हैं यहाँ पे हर एक शेयर के पीछे एक कंपनी होती है और कंपनी के परफॉर्मेंस को लंबे समय में उस कंपनी का शेयर ट्रैक करता है। जो कॉमन Investor होते हैं वो बस बढ़ती हुई प्राइस देख के खुश होते हैं। अगर सेंसेक्स Nifty के आंकड़े बढ़ रहे हैं तो वहां पे उन आंकड़ों के पीछे क्या उतनी अर्निंग बढ़ रही है, इसको एनालाइज करना बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे Warren Buffett कहते हैं, price is what you pay but value is what you get. कितना पे कर रहे हैं और उसके बदले में कितना मिल रहा है, इसका कंपैरिजन करना बहुत जरूरी है। और ये कंपेयर कैसे करें, इसके पहले बहुत सारे वीडियोस में मैं बता चुका हूं। इसके लिए आपको जो इंडेक्स है, जो सेंसेक्स Nifty भारतीय शेयर मार्केट को रिप्रेजेंट करता है, इसका जो प्राइस Earning Ratio है, इसको एनालाइज करना बहुत जरूरी होता है। अभी के हालात देखें तो Nifty का जो प्राइस Earning Ratio है वो 27 से परे हो चुका है। इसका मतलब है 27 रुपीज इन्वेस्ट करते हैं तो एक रुपया मिलेगा। इसका मतलब जो अर्निंग यील्ड है वो 3.7 के आसपास है। इसका मतलब है ये अर्निंग यील्ड बैंक से मिलने वाले रिटर्न से कम है। तो इसके कारण अभी जो शेयर मार्केट है वैल्यूएशन के मुताबिक महंगा है। तो इस महंगे वैल्यूएशन के मार्केट में अभी ज्यादा निवेश नहीं करना है, अभी मार्केट में कम निवेश करना है। अब जो आने वाला समय है इसमें जो कंपनियों की अर्निंग है यहां पे गिरावट आना स्वाभाविक होगा क्योंकि लॉकडाउन हुआ था, और उसके बाद भी आने वाले समय में जो कंपनियां हैं उनकी अर्निंग उतने तेज गति से बढ़ना स्वाभाविक नहीं होगा क्योंकि जो वर्कफोर्स है वो दोबारा काम पे लौटने के लिए समय लगने वाला है। तो प्राइस तो बढ़ी है लेकिन उतने तेज गति से अर्निंग में बढ़ोतरी आना थोड़ा स्वाभाविक नहीं है। इसलिए प्राइस Earning Ratio को ट्रैक करना बहुत जरूरी है। अगर अर्निंग की रफ्तार बहुत बढ़िया है और प्राइस अगर उससे कम रफ्तार से जा रही है तो वहां पे अपॉर्चुनिटी क्रिएट हो जाती है। अब जितने रफ्तार से अर्निंग बढ़ रही है उससे ज्यादा अगर प्राइस बढ़ जाती है तो वहां पे प्राइस का बबल बन जाता है और वहां पे निवेश करने के कारण उतने रिटर्न मिलते नहीं है, या तो वहां पे मार्केट करेक्शन दिखा सकता है। अब इस कंसेप्ट को आसान एग्जांपल से समझते हैं। 1996 से अगर 2003 तक का मतलब 7 साल का डेटा एनालाइज करें तो यह समझ में आता है यहां पे सेंसेक्स जो भारतीय शेयर मार्केट को रिप्रेजेंट करता है, जिसमें भारत की टॉप की 30 कंपनियां हैं, इस सेंसेक्स में जो टॉप की कंपनियां हैं इसके अर्निंग में हर साल कितने प्रतिशत से इजाफा आया था। अब अर्निंग का मतलब प्रॉफिट, तो यहां पे इन 7 साल में हर साल इन टॉप की कंपनियों के प्रॉफिट में केवल 1.21% 1% से लगभग इजाफा आया था, जो बहुत कम था। 1996 से 2003 तक मतलब 7 साल में सेंसेक्स के अर्निंग में उतना इजाफा आया ही नहीं, मतलब प्रॉफिट में उतनी बढ़ोतरी आई नहीं। इसके कारण सेंसेक्स ने भी 7 साल तक लिमिटेड रेंज में कारोबार किया और जब जब अर्निंग से ज्यादा सेंसेक्स ने बढ़ोतरी दिखाने की कोशिश की या बढ़ा, तब तब शेयर मार्केट में गिरावट दर्ज हुई। अब 2010 से लेकर 2020 तक का डेटा एनालाइज करें तो Nifty जो भारतीय शेयर मार्केट को रिप्रेजेंट करता है, Nifty जो भारतीय शेयर मार्केट की ए डिवीजन है जिसमें टॉप की 50 कंपनियों को शुमार किया है, 2010 से लेकर 2020 तक इन टॉप की कंपनियों में, Nifty के टॉप की कंपनियों में प्रॉफिट में सालाना कितने प्रतिशत से बढ़ोतरी आई? लगभग 5 से लेकर 6% से बढ़ोतरी आई। तो इन 10 साल में खुद Nifty सालाना 5 से लेकर 6% का रिटर्न देना स्वाभाविक था। अब इससे ज्यादा जब जब रिटर्न हुए तब तब मार्केट में गिरावट दर्ज हुई। इसका मतलब है प्राइस अर्निंग के मुकाबले जब जब ज्यादा हो जाएगी तब तब वहां पे प्राइस का गुब्बारा बन जाएगा, प्राइस का बबल क्रिएट हो जाएगा, मार्केट महंगा हो जाएगा। अब कैसे पहचाने इस बबल को या इस महंगे मार्केट को? प्राइस Earning Ratio से। प्राइस Earning Ratio हमें बताता है अर्निंग के मुकाबले मार्केट कितना महंगा हुआ है। इसके लिए इसके पहले बहुत सारे वीडियोस में मैं बता चुका हूं, पहले मार्केट का वैल्यूएशन देखना बहुत जरूरी है। Nifty जो भारतीय शेयर मार्केट को रिप्रेजेंट करता है उसका जो प्राइस Earning Ratio है इतने साल से 10 से लेकर 30 में घुमा है। जब जब ये 20 से ज्यादा हो जाएगा तब मार्केट महंगा हो जाएगा, 25 से ज्यादा हो जाएगा तो और महंगा हो जाएगा। तो इस महंगे मार्केट में कम निवेश करना है और निवेश करते समय उन्हीं कंपनियों में निवेश करना है जिनकी अर्निंग में आने वाले समय में अच्छी बढ़ोतरी आना अपेक्षित है, जो कंपनियां सस्टेनेबल कॉम्पिटिटिव एडवांटेज के साथ अर्निंग में बढ़ोतरी ला रही है। और ऐसे कंपनियों में हम मार्केट के वैल्यूएशन को देखते हुए, समझते हुए स्टेप बाय स्टेप निवेश करते हैं। इसका मतलब है जब मार्केट का वैल्यूएशन महंगा है तो वहां पे कम निवेश करते हैं और जब मार्केट का वैल्यूएशन सस्ता है तो वहां पे ज्यादा निवेश करते हैं, तो हम अच्छा प्रॉफिट कमा सकते हैं। पिछले डेढ़ दो साल से मार्केट का वैल्यूएशन महंगा चल रहा था, Nifty का भी 25-28 भी हो गया था। तो बहुत सारे वीडियोस में हमने बताया मार्केट का वैल्यूएशन महंगा है तो अभी कम निवेश करना है। लेकिन हाल ही में जब मार्केट में गिरावट आई तो Nifty का पी 18 पे चला गया था, तब हमने वीडियो में बोला अब आप अपने निवेश को बढ़ा सकते हैं। जैसा हमने बोला वैसा हमने खुद किया भी। अब वहां पे हमने बोला था मार्केट का वैल्यूएशन मॉडरेट हुआ है तो मार्केट में भी 50% ही निवेश करना है। इससे फायदा क्या होगा, अब अगर यहां से मार्केट तेजी दिखाता है तो जो निवेश किया है उसके ऊपर हम अच्छा प्रॉफिट कमाएंगे, और यहां से अगर मार्केट गिरावट दर्ज करता है तो हम अपने निवेश को बढ़ा सकते हैं क्योंकि हमने 50% ही निवेश किया है, और उसके बाद जब मार्केट में तेजी आएगी तो हम उसके ऊपर अच्छा प्रॉफिट कमाएंगे। तो इस प्रकार से अगर हम इन्वेस्टमेंट का Pyramid बनाते हैं तो हम मार्केट में सक्सेसफुल Investor बन सकते हैं। मार्केट के वैल्यूएशन को ध्यान में रखते हुए अगर आप लंबे समय के लिए कंपनियों में स्टेप बाय स्टेप निवेश करते हैं तो अच्छे रिटर्न कमा सकते हैं, लेकिन कौन से कंपनी में निवेश करें इस टॉपिक के ऊपर हमने ऑलरेडी वीडियो अपलोड किया है, अगर अब तक नहीं देखा है तो उसको जरूर देखिए। अगर आपको सक्सेसफुल Investor बनना है तो पहले मार्केट का प्राइस Earning Ratio मतलब वैल्यूएशन देखना बहुत जरूरी है। मार्केट के प्राइस Earning Ratio से हम एनालाइज कर सकते हैं मार्केट महंगा है, मार्केट सस्ता है, लेकिन जिस कंपनी में लंबे समय का स्टेप बाय स्टेप निवेश करना चाहते हैं उस कंपनी का प्राइस Earning Ratio से भी ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है उसका बिजनेस मॉडल एनालाइज करना। जिस कंपनी में लंबे समय का स्टेप बाय स्टेप निवेश करना चाहते हैं, वहां पे उस कंपनी के अर्निंग में अगर अच्छी बढ़ोतरी आ रही है और उस अर्निंग को बरकरार रखने के लिए उस कंपनी के पास सस्टेनेबल कॉम्पिटिटिव एडवांटेजेस भी है, तो उस कंपनी में हम लंबे समय का इन्वेस्ट करते हैं, स्टेप बाय स्टेप निवेश करते हैं, तो लंबे समय में हम बढ़िया रिटर्न कमा सकते हैं। अगर आप रेगुलरली मार्केट का प्राइस Earning Ratio क्या चल रहा है देखना चाहते हैं, या देश का Debt To GDP ratio क्या चल रहा है ये देखना चाहते हैं, या market cap to GDP ratio समझना चाहते हैं, तो हमारा जो एप्लीकेशन है उसको डाउनलोड जरूर कीजिए। इसमें इन सारे रेशियोज को हम रेगुलरली अपडेट भी करते हैं। अगर आप देश के लीडिंग ब्रोकर के साथ खाता खोलना चाहते हैं तो उनकी लिंक्स भी डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर रहे हैं, उसका फायदा जरूर उठाइए। मार्केट में सक्सेसफुल Investor बनने के लिए पहले मार्केट का वैल्यूएशन जरूर चेक करें, क्योंकि Warren Buffett सर कह चुके हैं price is what you pay and value is what you get. तो इस एपिसोड में इतना ही। अगर आपको आज का एपिसोड अच्छा लगा है तो उसको लाइक जरूर कीजिए, शेयर भी कीजिए, कमेंट करके बताइए आज का एपिसोड कैसा लगा, और कमेंट करके यह भी बताइए आने वाले समय में कौन से टॉपिक के ऊपर वीडियो देखना चाहते हैं। तो मिलते हैं अगले एपिसोड में। अगले एपिसोड तक हैप्पी ट्रेडिंग, हैप्पी investing.